सो दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel always winner में। बात करेंगे West Indies versus England third ODI match के बारे में। और दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि इस मैच में एक करोड़ की मेगा लीग है। हंड्रेड परसेंट दोस्तों हमारा फोकस होता है कि हम एक करोड़ की मेगा लीग की टीम्स बनाकर किस तरह से मेगा लीग क्रैक कर सकें। अब आपको दोस्तों ये पता होगा, एक मैच इंग्लैंड ने जीता है, एक मैच दोस्तों वेस्ट इंडीज़ ने जीता है। लेकिन जिस पिच पे दोस्तों ये मैच खेला गया था वो बैटिंग पिच थी। अब आपको ये पता चल गया कि भाई बैटिंग पिच पे दोनों ही टीमों ने एक मैच एक एक मैच जीता है। लेकिन 90 परसेंट जो हमारे भाई आज के मैच में मिस्टेक करने वाले वो क्या करेंगे, वो ये सोचेंगे कि भाई बॉलिंग पिच है और बॉलिंग पिच पे हमें कैप्टन वाइस कैप्टन सिर्फ बॉलर्स को ही बनाना चाहिए, वो विकेट निकाल सकते। लेकिन दोस्तों ये 50 परसेंट करेक्ट है, 50 परसेंट रॉन्ग है। अब देखिए, जब भी हम बॉलिंग पिच पे टीम बनाते हैं ना, तो मैं आपको कुछ ना कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स प्रोवाइड करने वाला हूँ जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। बॉलिंग पिच पे जब हम टीम बनाते हैं तो आपको ये बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि किसी टीम का बॉलिंग लाइनअप अच्छा है तो वही विकेट निकालेगी। जो भी टीम पहले टॉस विन करती है वो पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है और उसी टीम के दोस्तों दो से तीन प्लेयर को हमें लेना चाहिए। आपको तकरीबन दो ओपनिंग बॉलर्स को लेना चाहिए, हंड्रेड परसेंट वो आपकी टीम में होनी चाहिए बॉलिंग पिच पे और वही दोस्तों विकेट निकालेंगे। साथ ही साथ एक बॉलर ऐसा होना चाहिए जो डेथ बॉलिंग करे और तकरीबन दो विकेट निकाल सके। तो इस मैच के दोस्तों जो मैं आपको पिच बन पिच के अकॉर्डिंग टीम बनाकर दिखाने वाला हूँ, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। छः से लेकर दस टीम आप बना सकते हैं। अगर आप बीस टीम बनाना चाहते हैं इस मैच में तो बीस टीम भी बना लीजिए, लेकिन सभी टीम आपके बॉलिंग पिच के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, किसी भी बैटिंग पिच के अकॉर्डिंग आपकी टीम नहीं बननी चाहिए। आपको तीन से चार बैट्समैन को बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, तीन बैट्समैन काफ़ी ज़्यादा इनफ हो जाएंगे। आपको बॉलिंग सेक्शन से ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर्स को ट्राई करना चाहिए। मैं आपको बहुत ही आसानी से बॉलिंग पिच पे टीम बनाकर दिखाने वाला हूँ। अभी तक आपने टीम नहीं बनाई है तो ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाली है। जो हमारे भाई न्यू है उनसे कहना चाहता हूँ, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगी। आपको सिर्फ सिर्फ पंद्रह दिन लगेंगे ये समझने में, मतलब आपका रैंक आने में कि आपका रैंक टॉप टेन में भी आप पंद्रह दिन के अंदर चेक कर सकते हैं। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो दोस्तों देख लेना पूरा। अब दोस्तों बात करेंगे हमारी Telegram Channel की, तो Telegram Channel की लिंक आपको दोस्तों हमेशा की तरह फर्स्ट comment में और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। तो लिंक पे क्लिक करके सीधा आप हमारे दोस्तों Telegram Channel पे ज्वाइन हो सकते हो और किसी फेक चैनल पे आपको ज्वाइन नहीं होना है। अब दोस्तों बात करेंगे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन की। तो बारबाडोस का पिच होगा, ग्यारह बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। दोस्तों हमें ग्यारह बजे ऑनलाइन रहना होगा और कंपटीशन मेरे हिसाब से दस परसेंट लेस हो जाएगा क्योंकि इतने रात में कोई मैच प्ले नहीं करता है, तो दस परसेंट हमें कंपटीशन कम मिलेगा। लेकिन हमें ये सोचना ही नहीं कि भाई दस परसेंट कॉम्पिटिशन कम मिलेगा तो हम जीतेंगे। हमें ये सोचना है कि भाई हमारी टीम कितनी ज़्यादा अच्छी बन सकती है। ये कि देखिए बॉलिंग पिच है, बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है। लास्ट के तीन ही मैचेस की बात करेंगे तो देखिए इस पिच पे वेस्ट इंडीज़ ने ओडीआई मैच में दस विकेट खो दिए थे, तेईस रन, तेईस ओवर में एक सौ चौदह रन बनाए थे। वही इंडिया की बात करेंगे, इंडिया जैसी मजबूत टीम वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ यहाँ पे भी दस विकेट गए। यहाँ पे दोस्तों इंग्लैंड के भी दस विकेट, मतलब तकरीबन नौ विकेट, हम दस विकेट पकड़ सकते हैं। तो यहाँ पे पूरे दस विकेट जाते हैं। जो भी टीम दोस्तों टॉस विन करती है पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है। यहाँ पे दोस्तों देखने वाली बात यह है कि आप चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा यहाँ पे बैटिंग सेकंड करने वाली, मतलब बॉलिंग फर्स्ट करने वाली टीम को, यहाँ पे भी दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट करने वाली टीम को सपोर्ट मिला है। यहाँ पे दोस्तों देखा जाए तो वेस्ट इंडीज हारी थी मैच, ठीक है। तो मेरी नहीं, यहाँ पे भी दोस्तों मैच जीती थी क्योंकि डकवर्थ लुईस के अनुसार देखा जाए तो यहाँ पे ये मैच जीती थी। तो मुझे लग दोस्तों ये लग रहा है कि जो भी टीम टॉस विन करेगी बॉलिंग करने का डिसीजन ले सकती है। दोस्तों बॉलिंग करने का डिसीजन ले तो उसी टीम के बॉलर्स को हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रीफर करना चाहिए। कैप्टन वाइस कैप्टन हम बना सकते हैं कि नहीं, ये दोस्तों हम आगे में डिस्कशन करेंगे। अब दोस्तों ये देखा जाए तो पेसर और स्पिनर की बात करेंगे तो दोनों ही पेसर एंड स्पिनर को तीन मैचेस में लास्ट के इक्कीस इक्कीस विकेट मिले, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। वही दोस्तों बात करेंगे, अभी तक आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो तकरीबन बारह से तेरह दिन पहले इस वीडियो को अपलोड किया है। जो भी भाई इस वीडियो को देखते हैं मैं उनसे हंड्रेड परसेंट कहना चाहता हूँ कि आपकी मेगा लीग तकरीबन दस से लेकर बारह दिन या दोस्तों पंद्रह दिन ज़्यादा से ज़्यादा लगेंगे, लेकिन इन टिप्स एंड ट्रिक्स को अगर आप फॉलो करते हो ना तो पंद्रह दिन के अंदर आप मेगा लीग में अच्छा रैंक ला सकते हैं। मैं आपसे ये तो नहीं कहूँगा कि फर्स्ट रैंक पे आ जाओ, लेकिन बहुत से हमारे भाई जिनका रैंक पहले पाँच सौवें नंबर पे कभी आता ही नहीं था, उनका रैंक जो है तेईसवें नंबर पे आ रहा है, किसी का रैंक जो है वो सत्रहवें नंबर पे आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि दोस्तों यहीं पे मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स प्रोवाइड किए, तो इस वीडियो को जरूर देख लेना और वीडियो को लाइक भी जरूर कर लेना। थंबनेल दोस्तों ये है, आप चेक कर सकते हैं, इसी तरह से दोस्तों आपको ये वीडियो मिल जाएगा। बात करेंगे दोस्तों तो वेस्ट इंडीज़ का ये लास्ट के कुछ मैचेस का रिकॉर्ड है, ये प्लेइंग इलेवन हो सकता है। इंग्लैंड की दोस्तों बात करेंगे तो लास्ट के कुछ मैचेस का रिकॉर्ड है दोस्तों, ये प्लेइंग इलेवन हो सकता है। दोस्तों हमें क्या देखना है, हमें ये देखना होगा कौन किस नंबर पे आ सकता है। शाई होप जनरली फोर्थ नंबर पे ही आते हैं, फिलिप सॉल्ट ओपन करते, जॉर्डन कॉक्स थर्ड नंबर पे आते। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे बैटिंग सेक्शन की तो लिविंगस्टोन फिफ्थ नंबर पे आते, इवन लिविस ओपन करते, बैथल फोर्थ नंबर पे आते, रुदरफोर्ड सिक्स नंबर पे आते, कार्टी थर्ड नंबर पे, ब्रैंडन किंग ओपन करते, हेटमायर दोस्तों फिफ्थ नंबर पे बैटिंग करने के लिए आ सकते हैं। वही दोस्तों बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन की तो सैम करन सिक्स नंबर पे, रोस्टन चेस सेवन नंबर पे, विल जैक ओपन करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों मुसली की बात करेंगे सेवन नंबर पे। अब यहाँ पे दोस्तों देखने वाली बात यह है कि अगर बॉलिंग पीछे, मान लीजिए बॉलिंग पीछे आपको पता तो चल गया कि भाई बॉलिंग पीछे बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है, पूरे दस विकेट जाते हैं, तो आपको करना क्या है? जैसे कि मान लीजिए सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है कि भाई किस टीम का बॉलिंग लाइनअप अच्छा है। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे वेस्ट इंडीज़ की तरफ से कौन से ऐसे बॉलर जो विकेट निकाले। तो देखिए स्पिनर को सपोर्ट मिलेगा, जी मोती विकेट निकाल सकते हैं, सेकंड मैच विकेट नहीं मिला, फोर्थ विकेट निकाल निकाले दोस्तों कंटिन्यूसली। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे आदिल रशीद है और मेरे हिसाब से जोफ्रा आर्चर, ये चार बॉलर इंपॉर्टेंट है। अब आपको पता चल गया चार बॉलर तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन सेकंड सिचुएशन क्या होगी कि हमें ये पता चल गया कि भाई चार बॉलर इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट सिचुएशन है। सेकंड सिचुएशन में क्या होगा, जो टीम पहले टॉस विन करेगी उसके बॉलर्स को हमें लेना है। जैसे कि मान लीजिए कि वेस्ट इंडीज ने पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लिया है तो हमें क्या करना है, जी मोटी को तो लेना है, फोर्ड को भी लेना है और साथ ही साथ दोस्तों हम शमार जोसेफ या दोस्तों जैडन सीलस इन दोनों में से किसी को पिक कर सकते हैं। या दोस्तों इंग्लैंड की टीम पहले बॉलिंग करने का डिसीजन ले तो आपको आदिल रशीद को, जोफ्रा आर्चर को और दोस्तों साकिब महमूद को लेना चाहिए। सो दोस्तों किसी भी टीम के तरफ से मेरे हिसाब से आपको तीन बॉलर को जरूर लेना चाहिए जो भी टीम पहले टॉस विन करके बॉलिंग करने का डिसीजन ले। देखिए ओपनिंग एंड डेथ बॉलर्स की बात करेंगे तो फोर्ड है और दोस्तों जैडन सीलस है, ओपनिंग बॉलिंग कर सकते हैं, लास्ट में जो ओपनिंग बॉलिंग की थी, और फोर्ड और दोस्तों शमार जोसेफ डेथ बॉलिंग कर सकते हैं। दोस्तों बात करेंगे इंग्लैंड की तरफ से तो जोफ्रा आर्चर, जॉश टर्नर है, उसके बाद दोस्तों जॉश जोफ्रा आर्चर, साकिब महमूद, दोस्तों ये ओपनिंग एंड डेथ बॉलिंग कर सकते हैं।
मेगा लीग की ट्रंप प्लेयर्स की दोस्तों बात करेंगे तो जॉर्डन किक्स को, जॉर्डन कॉक्स को, ब्रैंडन किंग को, हेटमायर को, मुसली को, आप इन चारों को ट्राई कर सकते हैं। और मेरे हिसाब से दोस्तों ये जो चार बॉलर हो गए ये इंपॉर्टेंट हो गए, तो मैं आपको मेगा लीग की टीम बनाकर दिखाऊंगा, तो वैसे दोस्तों आपका सारा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। Captain vice captain small league के लिए तो आप चेक करेंगे सैम करन, लिविंगस्टोन, मोती, Will Jack और दोस्तों Evin Lewis captain vice captain best option small league में ट्राई करना है। शाई होप है, फिलिप सॉल्ट है, फोर्ड है, रोस्टन चेस और दोस्तों Adil Rashid captain vice captain best option, लेकिन दोस्तों इनको हमें मेगा लीग में ही कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। अब दोस्तों हम सीधा चलेंगे, जो हमारे भाई स्मॉल लीग प्ले करना चाहते हैं उनके लिए स्मॉल लीग की, और साथ ही साथ हंड्रेड परसेंट फोकस होगा कि एक करोड़ की मेगा लीग की टीम्स हम किस तरह से बना सकते हैं, तो मेगा लीग की टीम्स हम अभी बनाने वाले हैं। सो दोस्तों जैसे कि सभी इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, सबसे पहले हम स्मॉल लीग की टीम बनाएंगे। यहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट फोकस के साथ वीडियो देखना है क्योंकि बॉलिंग पिच है। देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले शाई होप को पिक करेंगे जो कि मेरे हिसाब से फोर्थ नंबर पे आएंगे। आप फिलिप सॉल्ट पे फिलिप सॉल्ट को ड्रॉप कर सकते हैं बॉलिंग पिच पे, क्योंकि जरूरी नहीं कि बॉलिंग पिच पे ओपनर चले। दो ओपनर में से कोई एक ओपनर हंड्रेड परसेंट फ्लॉप होता है बॉलिंग पिच पे, क्योंकि बॉलर्स को सपोर्ट मिलेगा। लेकिन फिलिप सॉल्ट मेरे हिसाब से पच्चीस से लेकर तीस रन बनाने की क्षमता रखते हैं बॉलिंग पिच पे, इसलिए दोस्तों हम स्मॉल लीग में ट्राई करेंगे। जॉर्डन कॉक्स को आप थर्ड नंबर पे आएंगे, आप ट्राई कर सकते हैं, हंड्रेड एंड वन परसेंट ट्राई करना ही चाहिए स्मॉल लीग में, ये अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं क्योंकि थर्ड नंबर वाला और फोर्थ नंबर वाला प्लेयर थोड़ा बहुत तो इंपॉर्टेंट होता है बॉलिंग पिच पे। अदरवाइज बॉलिंग पिच पे आपको मेनली मिडल ऑर्डर के बैट्समैन को ट्राई करना चाहिए, जैसे कि फिफ्थ नंबर वाला बैट्समैन, सिक्स नंबर वाला बैट्समैन बॉलिंग पिच पे हमेशा इंपॉर्टेंट होता है। दोस्तों बात करेंगे बैटिंग सेक्शन की, तो हमें लिविंगस्टोन को लेना चाहिए, लेविस को लेना चाहिए। अब आप कहेंगे भाई उन्हीं प्लेयर को ट्राई करना चाहिए जिनका सिलेक्शन अच्छा है, तो मैं कहूँगा सिलेक्शन तभी बढ़ता है जब प्लेयर का परफॉर्मेंस अच्छा है, होता है। देखिए बात करेंगे दोस्तों लिविंगस्टोन की, तो ये फिफ्थ नंबर पे आते हैं और मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट हो गए। कुछ मैचेस में तो अच्छा परफॉर्मेंस किया, लास्ट के दोनों मैचेस में बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है। इवन लेविस की बात करेंगे, ओपन करेंगे, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच में चार रन बना के फ्लॉप हुए थे, उससे पहले 94 रन की पारी खेली। तो देखिए बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना ऐसे नहीं कि ड्रॉप ही करना है, उसके बारे में सोचना है, समझना है, स्कोर कर सकता है कि नहीं, तभी ड्रॉप करना है, ठीक है, बिना फालतू के रिस्क नहीं लेना है। उसके बाद दोस्तों बेथेल की बात करेंगे तो आप बेथेल को ट्राई कर सकते हैं किसके जगह पे, इवान लेविस के जगह पे आपको लगता है कि नहीं रिस्क लेना चाहिए तभी। नीचे में दोस्तों रुदरफोर्ड को ड्रॉप करेंगे और हमारा जो दोस्तों फोकस होगा बॉलिंग सेक्शन पे होगा। यहाँ पे सैम करन को पिक करेंगे, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं सैम करन। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो Will Jack को हम पिक करेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों हम रॉस्टन चेस पे रिस्क लेने वाले हैं। मुझे लगता है रॉस्टन चेस के जगह पे किसी ऐसे बॉलर को पिक करना चाहिए जो हंड्रेड परसेंट पॉइंट है। देखिए रोस्टन चेस विकेट निकाल सकते हैं, ये ओपन करेंगे, सॉरी गाइस ये सातवें नंबर पे आएंगे, लेकिन बैटिंग से उतने ज़्यादा इफेक्टिव ना हो, बॉलिंग से पॉइंट दे सकते हैं। एक विकेट लास्ट मैच में निकाल चुके हैं, फर्स्ट मैच में विकेट मिला। रॉस्टन चेस के जगह पे अगर हमें रिस्क लेना है तो जी मोटी, आदिल रशीद, फोर्ड को, जोफ्रा आर्चर को, इन चारों में से किसी को भी ड्रॉप नहीं करना है क्योंकि बॉलिंग पिच है और ये चारों ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हमारे पास जो दोस्तों अगर रॉस्टन चेस को ड्रॉप किया तो हमारे पास एक अच्छा ऑप्शन होना चाहिए जो हंड्रेड परसेंट विकेट निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जॉश टर्नर है जो कि पेसर है, ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जैडन सील्स की बात करेंगे, फर्स्ट मैच में दो विकेट, फिर विकेट नहीं मिले। उसके बाद दोस्तों शमार जोसेफ, तो हमें थोड़ा रिस्क अगर लेना है तो जॉश टर्नर को पिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों रॉस्टन चेस के जगह पे। लेकिन फाइनल टीम में नहीं, फाइनल टीम में हम कुछ चेंजेस कर सकते हैं, जैसे कि वेस्ट इंडीज की टीम बॉलिंग करे तो टीम अलग बनेगी, और इंग्लैंड की टीम बॉलिंग करेगी तो दोस्तों टीम अलग बनेगी। यहाँ पे दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़ा सा हम सेफ ही रखेंगे। और दोस्तों यहाँ पे हमने एक रिस्क लिया, जॉश टर्नर के ज-, अ, को पिक किया दोस्तों हमने यहाँ पे रोस्टन चेस की जगह पे दोस्तों हमारी स्मॉल लीग की टीम बन चुकी है। अब मेगा लीग की टीम अगर बनानी है तो सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों ये जानना है कि मेगा लीग के जो ट्रम्प प्लेयर हो गए वो कौन से हो सकते हैं। अब देखिए मेगा लीग के जो ट्रम्प प्लेयर हो गए मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, यहाँ पे जॉर्डन कॉक्स है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो हमें ब्रैंडन किंग को भी लेना चाहिए, हेटमायर को भी लेना चाहिए, नीचे भी कोई ऑप्शन नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करेंगे मोस्टली को ट्राई करना चाहिए, मेरे हिसाब से ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे जॉश टर्नर है, जैडन सील्स है, शेमार जोसेफ है, नीचे में साकिब महमूद है, ठीक है। अब इन आठ में से कौन चलेगा, कौन फ्लॉप हो सकता है, तो मेरे हिसाब से जॉर्डन कॉक्स के चलने के चांसेस तकरीबन फोर्टी परसेंट है। अब ब्रैंडन किंग चल सकते हैं, बड़े हिट लगा सकते हैं, तो मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, लेकिन इन पे मुझे ट्रस्ट थोड़ा डाउन है क्योंकि इनके सामने साकिब महमूद भी हो सकते हैं और आपको पता है जोफ्रा आर्चर भी हो सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात अगर करेंगे तो यहाँ पे देखा जाए शिमरन हेटमायर की, तो ये फिफ्थ नंबर पे आएंगे, स्कोर कर सकते हैं। देखिए जनरली क्या होता है कि बॉलिंग पिच होती है ना, तो, तो फिफ्थ या सिक्स नंबर वाला प्लेयर इंपॉर्टेंट होता है जो मिडल ऑर्डर में आता है, क्योंकि बॉलिंग पिच पे जो फर्स्ट जो होता है ना बैटिंग ऑर्डर वो फ्लॉप हो जाता है। जैसे कि दोनों ओपनर फ्लॉप हो जाएंगे, उसके बाद थर्ड एंड फोर्थ नंबर वाला प्लेयर फ्लॉप हो जाएगा। पंद्रह ओवर के अंदर आपको चार विकेट भी दिख सकते हैं दोस्तों, पच्चीस ओवर के अंदर आपको चार विकेट भी दिखेंगे। तो जो मिडल ऑर्डर के होते हैं ना वही जल्दी आते हैं बैटिंग करने के लिए। तो हेटमायर के चलने के चांसेस है। यहाँ पे जॉर्डन कॉक्स पे मैंने क्लिक किया है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे मोस्टली पे मुझे ट्रस्ट नजर नहीं आ रहा है, सातवें नंबर पे आएंगे। दो बॉलर्स की दोस्तों बात करेंगे कौन इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है जॉश टर्नर है। और उसके बाद दोस्तों बात करेंगे साकिब महमूद विकेट निकाल सकते हैं, लेकिन मुझे इन पे ट्रस्ट नजर नहीं आ रहा है, ना ही दोस्तों यहाँ पे देखा जाए शमार जोसेफ पे, जैडन सीलस पे। तीन प्लेयर बताना चाहता हूँ, जैडन सीलस है, जॉश टर्नर है और दोस्तों यहाँ पे जॉर्डन कॉक्स, ये तीन प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अब देखिए दोस्तों हमें मेगा लीग की टीम बनानी है, तो मेगा लीग की टीम बनाने का सबसे इंपॉर्टेंट और आसान तरीका दोस्तों ये है कि हमें ये पता होना चाहिए कि मेगा लीग के ट्रम्प प्लेयर के साथ ही साथ फिक्स प्लेयर कौन से हो गए। मुझे लगता है शाई होप जो है वो फिक्स प्लेयर हो सकते हैं क्योंकि हंड्रेड परसेंट पॉइंट देंगे, ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। लास्ट में एक सौ सत्रह रन की पारी खेली। उसके बाद दोस्तों लिविंग स्टोन है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे सैम करन, Will Jack है और दोस्तों बॉलर्स की बात करेंगे जी मोटी, आदिल रशीद, फोर्ड है दोस्तों। अब क्या हमें यहाँ पे किसी और प्लेयर को भी लेना चाहिए, जैसे कि फिलिप सॉल्ट को लेना चाहिए, जॉर्डन कॉक्स को लेना चाहिए या दोस्तों किसी और को लेना चाहिए, क्योंकि अगर पिच पे बॉलर्स को सपोर्ट मिलेगा तो हम रॉस्टन चेस को भी पिक कर सकते हैं, ठीक है। हमने दोस्तों ये जो आठ फिक्स प्लेयर निकाले हैं ना, ये हंड्रेड परसेंट चलेंगे ऐसा मुझे लग रहा है। तो हंड्रेड परसेंट चलेंगे ऐसा दोस्तों मुझे लग रहा है। आपको लगता होगा कि शायद रोस्टन चेस को ड्रॉप करेंगे, तो इनको भी हम ड्रॉप करेंगे। टीम हमारी सेम नहीं बनेगी, हर एक टीम अलग बनेगी। यहाँ पे दोस्तों जो हमारे पास तीन ऑप्शंस थे ना, तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों किसको लेना चाहिए। जैसे कि दोस्तों हमने सोचा है जॉर्डन कॉक्स को लेना चाहिए, फिलिप सॉल्ट को ड्रॉप किया। यहाँ पे दोस्तों हमने इतना बड़ा बड़ा रिस्क लिया है, रिस्क लेना इंपॉर्टेंट होता है। और बॉलिंग सेक्शन की दोस्तों बात करेंगे, जॉश टर्नर को पिक किया और मेरे हिसाब से हमने जो सोचा है जॉर्डन सील, जैडन सीलस को।
देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, जॉश टर्नर जेडन सीलर्स को पिक किया क्योंकि बॉलिंग पिच और ये विकेट निकाल सकते हैं। साथ ही साथ जॉर्डन कॉक्स की दोस्तों बात करेंगे, थर्ड नंबर पे आएंगे और एक अच्छी पारी खेल सकते हैं। या अगर दोस्तों हमें ये लगता है कि नहीं जॉर्डन कॉक्स को हमें ड्रॉप करना चाहिए और इस टीम में ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए, तो हम क्या करेंगे, फिलिप सॉल्ट को पिक करेंगे। जैसे हमने फिलिप सॉल्ट को पिक किया तो दोस्तों फिर हमने सिर्फ और सिर्फ दो रिस्क लिया है और नौ प्लेयर हमारे पूरी तरह से फिक्स है। इस तरह से आप टीम बना सकते हैं। अब आपके लिए जो दोस्तों मेगा लीग की टीम्स बनाई है ना, ये दिखाना चाहता हूँ दोस्तों। ये फर्स्ट टीम है। सेकंड टीम की दोस्तों बात करेंगे तो ये सेकंड टीम है। वैसे दोस्तों मैंने आपके लिए छः टीम बनाई है। फर्स्ट टीम देखिए इस तरह से बनी है। सेकंड टीम की बात करेंगे तो सेकंड टीम में हमने क्या रिस्क लिया है, सेकंड टीम में आप चेक करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास है बेथेल है, उसके बाद दोस्तों लिविंगस्टोन, इवान लेविस है। लेकिन सेकंड टीम की दोस्तों बात करेंगे तो यहाँ पर को बेथेल नहीं मिलेगी, रुदरफोर्ड मिलेगी, क्योंकि बेथेल अगर फ्लॉप होते हैं तो रुदरफोर्ड इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप चेक करेंगे तो Will Jack है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमने Will Jack को ड्रॉप कर दिया है क्योंकि अगर Will Jack flop होते हैं तो उनके जगह पे आप चेक करेंगे जी मोटी है, आदिल रशीद दोस्तों फोर्ड है। यहाँ पे दोस्तों हमने जोफ्रा आर्चर को पिक किया है Will Jack के जगह पे। तो यहाँ पे दोस्तों आप चेक कर सकते हैं हमने रिस्क लिया है, यहाँ पे दोस्तों रुदरफोर्ड पे रिस्क लिया है। तो हर एक टीम में दोस्तों हमने रिस्क लिया, कैप्टन वाइस कैप्टन पे भी रिस्क लिया। दोस्तों ये थर्ड टीम होने वाली काफ़ी ज़्यादा रिस्की टीम है। उसके बाद दोस्तों ये फोर्थ टीम उससे भी ज़्यादा रिस्की टीम है, फिफ्थ टीम उससे ज़्यादा रिस्की टीम है और दोस्तों ये फाइनल टीम है, ये भी दोस्तों रिस्की टीम है। सभी टीम आप चेक कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।